दोस्तों ई मित्र पर ओटीपी से और बायोमेट्रिक से PAN कार्ड बनाने की सर्विस शुरू कर दी गई है। अगर आप बायोमेट्रिक का मतलब नहीं समझते तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो आप अपना कोई भी फिंगरप्रिंट देकर यानी अंगूठा या फिर उंगली लगाकर PAN कार्ड बना सकते हैं। तो ये सुविधा अब ई मित्र पर दे दी गई है। तो चलिए आज के video में जानते हैं कि आप ई मित्र के माध्यम से ओटीपी से या फिर बायोमेट्रिक से किस तरह से अपना PAN कार्ड बना सकते हैं। हमेशा की तरह यूजफुल जानकारी दूंगा, तो video को लाइक, share और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं।
ई मित्र के माध्यम से PAN कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर ई मित्र आईडी को लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर आपको ध्यान देना चाहिए कि वॉलेट में आपके कम से कम सौ डेढ़ सौ रुपये होने चाहिए, क्योंकि 110 के करीब टोकन कटता है। उसके बाद यूटिलिटी सर्विस का चयन करेंगे, यहाँ पर सर्च करेंगे PAN कार्ड। अब यहाँ पर PAN कार्ड नाम से आपके सामने दो सर्विसें आएंगी। एक सर्विस तो बहुत पहले से बंद है, आप सभी को पता होगा। यहाँ पर सिक्योर पे जो PAN कार्ड की सर्विस है ये अभी नई स्टार्ट की गई है, तो आपको इस सर्विस का चुनाव करना है, थर्ड पार्टी पोर्टल के लिए ओके करना है। यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पर सेम उसी तरीके से जैसे हम PAN कार्ड बनाते हैं बाकी वेबसाइट पे, उसी तरीके से डिटेल दर्ज करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, तो इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद टाइटल सेलेक्ट करेंगे, जिसमें अगर पुरुष है तो श्री, विवाहित महिला है तो श्रीमती, और अगर लड़की है तो कुमारी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो, तो वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम दर्ज करेंगे आवेदक का, जिसके नाम से आप PAN कार्ड बनाना चाहते हैं। अगर सिर्फ सिंगल नेम है तो यहाँ पर वो लास्ट नेम में ही आएगा। उदाहरण से समझ लीजिए, मान लीजिए किसी का नाम Jitendra Singh राठौड़ है, तो जो फर्स्ट नेम है वो जितेंद्र आ जाएगा, सेकंड नेम है जो जो सिंह आ जाएगा, और राठौड़ है वो सर नेम में आ जाएगा। लेकिन अगर किसी का नाम सिर्फ जितेंद्र है तो वो लास्ट नेम में ही आएगा, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर किसी का सिर्फ एक ही सिंगल नेम है तो फर्स्ट नेम और मिडिल नेम दर्ज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप सर नेम या फिर लास्ट नेम ही दर्ज करें। तो इस तरह से आप वो नाम दर्ज कर दीजिए। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे और यहाँ पर मोबाइल नंबर लिखेंगे, सबमिट करेंगे। अब यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। अब यहाँ पर आपको एनएसडीएल पोर्टल पर रीडायरेक्ट कर दिया जाता है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको आवेदक का आधार नंबर दर्ज करना है। उसके बाद वो सभी डिटेल आ जाएगी जो आपने पीछे दर्ज की है, तो डिटेल चेक कर लेंगे, चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपका कोई अदर नेम है या नहीं, तो यहाँ पर है तो यस करेंगे, नहीं तो नो रखेंगे, नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको पेरेंट्स डिटेल देनी है, तो अपने माता पिता की डिटेल यहाँ पर देंगे। अगर आप यहाँ पर सिंगल माता की संतान है तो यस करेंगे, जिसमें सिर्फ माता की डिटेल आएगी, नहीं तो नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद पिता का सरनेम, फर्स्ट नेम और मिडिल नेम दर्ज करेंगे। उसी तरीके से अगर सिंगल नेम है तो वो लास्ट नेम में ही आएगा। उसके बाद दोबारा से पिता का नाम उसी तरीके से दर्ज कर देंगे। नीचे आएंगे, माता का नाम ऑप्शनल है, आप चाहें तो दर्ज कर सकते हैं। Surname, first name, middle name आप दर्ज कर दीजिए। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप PAN कार्ड पर किसका नाम प्रिंट करवाना चाहते हो, माता का या फिर पिता का, वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा क्या आपको जो फिजिकल PAN कार्ड आता है वो चाहिए या नहीं, जो प्लास्टिक वाला PAN कार्ड आता है तो यस रखेंगे। इनकम सोर्स बताएंगे आपकी इनकम क्या है, सैलरी इनकम है, हाउस प्रॉपर्टी है या फिर कोई इनकम नहीं है। अगर आप स्टूडेंट वगैरह का बना रहे हो तो यहाँ पर नो करेंगे। अब अगर इनमें से कोई इनकम सोर्स नहीं है तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आप कंट्री सेलेक्ट देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना एरिया कोड या एसटीडी कोड लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर दर्ज कर देंगे।
यहाँ पर ध्यान दें, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी दर्ज करनी है, यहाँ पर वही ईमेल आईडी दर्ज करें जिस पर आपको PAN कार्ड चाहिए। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस जो है वो आधार कार्ड से ऑटोमेटिक आएगा, उसी एड्रेस पर आपका PAN कार्ड भी आएगा जो प्लास्टिक वाला PAN कार्ड होगा। तो एड्रेस दर्ज करने की जरूरत नहीं है, ऑफिस एड्रेस है तो आप दर्ज कर सकते हो, नहीं तो ये भी कोई ज़रूरी नहीं है। नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको एरिया कोड वगैरह देना है तो इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप इंडियन सिटीज़न सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आप कौन से राज्य से है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। आपका ज़िला कौन सा है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। उस ज़िले के एरिया कोड आपके सामने ऑटोमेटिक आ जाएंगे। जो पहला ऑप्शन है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर ऑटोमेटिक ये कोड दर्ज हो जाएंगे, कुछ भी करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो ऑटोमेटिक ये आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर आप प्लेस का नाम लिखेंगे जहाँ से आप ये PAN कार्ड बना रहे हैं, उसके बाद सबमिट करेंगे। यहाँ पर कंप्लीट प्रीव्यू दिखा दिया जाएगा, अगर कोई कमी है तो आप एडिट कर सकते हो, नहीं तो आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म करते ही यहाँ पर सबसे ज़रूरी पॉइंट आ जाता है, अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है तो आप ओटीपी वाला ऑप्शन चुन सकते हो केवाईसी के लिए। अगर आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं लगे हुए हैं तो आप बायोमेट्रिक वाला ऑप्शन चुन लीजिए। चलिए हम बायोमेट्रिक वाला ऑप्शन चुनते हैं, जिसमें आप अंगूठा या फिर हाथ की कोई भी उंगली लगाकर ये PAN कार्ड बना सकते हैं। तो चलिए बायोमेट्रिक वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। बायोमेट्रिक सेलेक्ट करने से पहले अपने कंप्यूटर लैपटॉप के साथ बायोमेट्रिक डिवाइस कनेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आप देखिए हमारा मंत्रा डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पर बायोमेट्रिक बेस ई केवाईसी करेंगे, तो इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिवाइस सेलेक्ट कर लेना है। आपके पास कौन सा डिवाइस है, मंत्रा है, मोर्फो है, तो वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे ही डिवाइस सेलेक्ट करेंगे कुछ टाइम लगेगा, क्योंकि उस डिवाइस की आरडी सर्विस यहाँ पर देखी जाएगी, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। यहाँ पर सक्सेसफुल होते ही आपको ओके कर देना है। यहाँ पर बायोमेट्रिक डिवाइस में लाइट जल जाएगी, आवेदक का आप फिंगरप्रिंट लगाएंगे। फिंगरप्रिंट आते ही यहाँ पर आपको इंतजार करना है, उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर बायोमेट्रिक सही से आया है तो यहाँ पर आपकी ई केवाईसी सक्सेसफुली हो जाएगी। आपको इंतजार करना है, थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लग सकता है। जैसे ही यहाँ पर आपको बताया जाएगा कि ई केवाईसी सक्सेसफुल हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपके सामने दोबारा से वही ऑप्शन आ जाते हैं, लेकिन इस बार यहाँ पर आपको एक फॉर्म मिलता है। उस फॉर्म पे क्लिक करके आपको अपना फॉर्म चेक कर लेना है। अब इस फॉर्म में आपकी फ़ोटो वगैरह आधार कार्ड से आ जाती है, तो सभी आपको डिटेल चेक कर लेनी है। उसके बाद यहाँ पर आप बायोमेट्रिक या फिर ओटीपी के माध्यम से ई केवाईसी कर सकते हैं। तो बायोमेट्रिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको आवेदक के आधार नंबर दर्ज कर देने हैं। उसके बाद यहाँ पर मंत्रा डिवाइस को सिलेक्ट कर लेते हैं, मोर्फो है तो आप मोर्फो सेलेक्ट कर लीजिए। चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर कैप्चर पे क्लिक करेंगे। जैसे कैप्चर पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, ओके करेंगे और बायोमेट्रिक डिवाइस पे बायोमेट्रिक रखेंगे, बायोमेट्रिक आते ही ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपकी ई केवाईसी फिर से सक्सेसफुल हो जाएगी। कहने का मतलब है कि दो बार आपको यहाँ पर ई केवाईसी करनी होगी। जैसे ई केवाईसी सक्सेसफुल होगी यहाँ पर आपको फिर से ओके कर देना है। यहाँ पर आपको ये नंबर मिल जाते हैं, यानी कि एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल जाते हैं। ये नंबर आप नोट करके रख सकते हैं, कॉपी करके रख लीजिए, या फिर आप कंट्रोल प्लस पी प्रेस करके आप इसका प्रिंट आउट निकाल कर कस्टमर को दे सकते हैं। तो चलिए हम प्रिंट आउट निकाल लेते हैं। अब यहाँ पर आपको पेन स्टेटस का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इन नंबर को आप कॉपी करेंगे और यहाँ पर दर्ज करेंगे और दर्ज करके आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो PAN कार्ड बनाया है उसका स्टेटस क्या है। तो कहने का मतलब है कि यहाँ से आप अपने PAN कार्ड को ट्रैक कर सकते हैं, यानी कि चेक कर सकते हैं कि आपका PAN कार्ड कहाँ तक पहुँचा, अभी बना है या नहीं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी एनएसडीएल में प्रोसीड प्रोसेस में है, तो कुछ टाइम लगेगा, तो आपको इंतज़ार करना होगा। अब बात करें PAN कार्ड की, तो आपकी ईमेल आईडी पर 12 घंटे में ये PAN कार्ड आ जाता है और आपके घर के पते पर डाक द्वारा जो प्लास्टिक वाला PAN कार्ड होता है वो चार से पाँच दिनों में आपके घर पर आपको मिल जाता है। तो इस तरह से ये जल्दी ही PAN कार्ड बन जाता है, यानी कि बारह घंटे में आपको आपकी ईमेल आईडी पर ये पैन।
तो बस दोस्तों आज के video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको कंप्लीट जानकारी समझ में आ गई होगी। अगर आपके मन में अब भी कोई कंफ्यूजन है या फिर आप हमसे कुछ भी जानना चाहते हो, हमसे कुछ भी video में छूट गया हो, तो प्लीज़ बेझिझक comment में बताइए। comment सेक्शन में हम उसके बारे में बात करेंगे और अगर कोई सीरियस टॉपिक हुआ तो उस पर video भी जरूर बनाएंगे। बाकी अगर आपको video में कुछ भी पसंद आया हो तो video को लाइक, share और चैनल को subscribe करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले video में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।